वेल्कम बैक टू मैं चैनल फ्रेंड्स तो यह देखे ऐलोवेरा का प्लांट यह बालों के लिए स्किन के लिए बहुत अच्छा प्लांट है इसके दवाहिवी बनती है तो एक सही बहुत सारा लग सकता है घर पे इस तरह गंपले में भी लगा सकते हैं तो इस तरह से इसको से दोने के पास और मैंने हैं साइड का काट कि आप अंदर से इसका जेल मैंने वह यूज कुछ सी करने चैनल तो मैं और्गैनिक ले रही हूं साथ मैं इसके अंदर ये नाजल का तेल लगा रही हूं इसके अंदर मिक्स कर रही हूं तो यापको कोशिश करने चाहिए आप नाच्रल ही लें मैंने उसको कई भर यूज किया तो मैं जहां भी लगाता मेरे वाण राइश इचिंग होने आप थोड़ा सा उसका patch test कर सकते हैं जब भी आप वो यूज करें थोड़ा strong होता है तो थोड़ा सा आप लगा के हाथ पर देख सकते हैं आपको कोई problem तो नहीं होती आदा घंटा अगर ठीक है तो आप वही यूज कर रहें वरना organic जैसे मैं यूज कर रही हैं आप वो ले सकत करते रहती हूं यूज के करके है शैंपू सापून जो भी है नोन जो यूज करते हैं मैं आपको फ्रेंट्स बिल्कुल बताओं गंजी हो गई थी मैंने रीबॉंडिंग कराई थी और उन लोगों ने मेरे बालों का सत्या नास्क मार डाला मुझे तब पता नहीं था इन च मैं यूज करती हूं कोई और नहीं है जो भी मुझे पता लगती है मैं फट आपको वीडियो के थिरू बता देती हूं तो जब भी हमें करते हैं मतलब नारियल का तेल तो वैसे ही बहुत अच्छा बालों के लिए स्किन के लिए भी इनको मिक्स करा मैंने ऐलो वेरा जेल मे करते हैं 15-20 मिनट तक मेरे बाल काफी ड्राय के बाद एकदम से ठीक हो गया है काफी फरक पड़ गया है मेरे कलर करके मैरे बहुत ड्राय हो गए मेरे बाल पर फिर भी आप देख सकते हैं इसकी हेल्थ बहुत अच्छी है बिकाज यह सब रेमेडी में रेगुलर बैसेस्प न रोकते हैं और यह मिक्स आप जरूर ट्राय करें एक बर हफ़ते में जरूर कर ले करें तो आपके बालों की हैल्ट बहुत अच्छी होगी इससे तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का ओडिंग का वीडियो सिंपल सा आप मैं उमीद करते हूं आप अच्छा लगा है अच्छा